तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप लोगों को सबसे पहले मिले। और दोस्तों इस वीडियो को शेयर जरूर करना। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो Coin मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास है तो अच्छी बात है, आपके पास नहीं है क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा Coin क्या वैल्यू रखता है। और दोस्तों आपको और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो अपने सिक्कों से रिलेटेड, पुराने नोटों से रिलेटेड, वर्ल्ड की कोई भी करेंसी आपके पास हो तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप लेके अपने नोटों के बारे में, अपने सिक्कों के बारे में मुझसे पूछ सकते हैं, उसकी वैल्यू जान सकते हैं। मेरे चैनल की मेंबरशिप ज़्यादा महंगी नहीं है, 299 की मेंबरशिप है एक महीने की, जिसमें मैं आपको 30 से 35 Coin के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। और दोस्तों जैसे कि आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे 5 रुपए के फ्लावर वाले सिक्कों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कई लोगों को लगता है ये कॉमन Coin है, लेकिन ये कॉमन Coin नहीं है। इसमें कई सिक्के ऐसे हैं जो काफी ज्यादा महंगे बिकते हैं। अगर वो सिक्के आपके पास है तो वो सिक्के बिक सकते हैं, कहाँ बिकेंगे, कैसे बिकेंगे, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो पूरी एंड तक देखना, तभी आपको पता लगेगा कि कौन सा सिक्का क्या वैल्यू रखता है, कौन से मिंट का है, कौन से ईयर का है। आप आधी वीडियो देखोगे, आधी वीडियो के पास मेरे पास फोटो भेज दोगे, लेकिन वो सिक्का वो नहीं होगा जो मैंने आपको वीडियो में बताया होगा। या तो उसका मिंट अलग होगा या तो उसका ईयर अलग होगा, इसलिए वीडियो पूरी देखें। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होती, 9 से 10 मिनट की वीडियो होती है सिर्फ। तो चलिए बिना किसी देरी के अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस 5 रुपए के बेसिक जानकारी दे देता हूं। जितने भी 5 रुपए के फ्लावर वाले सिक्के बने थे उनकी बेसिक इंफॉर्मेशन। ये बने थे 2011 से लेके 2019 के बीच में। मेटल इसका निकल ब्रास है, वेट इसका 6 ग्राम है, साइज 23 mm है, शेप इसकी गोल है। तो दोस्तों मैं आपको सभी सिक्कों के बारे में बताऊंगा कि कौन सा बिकेगा और कौन सा नहीं बिकेगा, इसलिए वीडियो पूरी देखना, अच्छे से ध्यान से सुनना कि कौन सा सिक्का बिकता है कौन सा नहीं बिकता। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2011 के 5 रुपए के सिक्के के बारे में, फ्लावर वाले। दोस्तों ये 4 मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और noida। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद ये 3 तो इसमें कॉमन सिक्के हैं जो कि नहीं बिकेंगे। noida मिंट इसमें जो आता है 2011 में, वो आता है स्केयर कैटेगरी में। कीमत है उसकी 50 रुपए से लेके 80 रुपए एक सिक्के की कीमत है noida मिंट के सिक्के की 2011 के। अब बात करते हैं 2012 के 5 रुपए के सिक्के के बारे में। ये भी दोस्तों 4 मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, noida। इसमें भी बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन है। noida मिंट इसमें स्केयर की कैटेगरी में आता है, जिसकी अगर कीमत की बात करें 50 से 80 रुपए की कीमत है इसकी भी। मैं अभी आपको ऐसा सिक्का भी बताऊंगा जो कि रेयर कैटेगरी में आते हैं, तो वीडियो पूरी इसलिए एंड तक देखना।
अब बात करते हैं 2013 के सिक्के के बारे में। दोस्तों ये भी चार मिनटों में बनाए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें भी नोएडा मिंट का सिक्का स्केयर कैटेगरी का है जो कि अस्सी रुपए में बिकेगा। 2011, 2012, 2013 तीनों ईयर के सिक्के नोएडा मिंट के सिर्फ अस्सी रुपए में बिकेंगे। अब बात करते हैं हम 2014 के सिक्के की। दोस्तों इसमें सिक्का काफी महंगा है, ये अच्छे से सुनिए। 2014 में ये सिक्का बनाया गया था चार मिनटों में, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन है, लेकिन इसमें दोस्तों नोएडा मिंट का सिक्का 2014 का नोएडा मिंट वेरी स्केयर की कैटेगरी में आता है। ये सिक्का दोस्तों अपनी जो वैल्यू रखता है ये रखता है साढ़े तीन सौ रुपये से लेके साढ़े पाँच सौ रुपये। मतलब एक सिक्का सिर्फ 2014 का नोएडा मिंट का साढ़े तीन सौ से साढ़े पाँच सौ रुपये में बिक सकता है। ये सिक्का नोएडा मिंट का होना चाहिए 2014 का। मिंट आप अच्छे से देख लीजिए, बिल्कुल राउंड और गोल मिंट मार्क होना चाहिए, वो नोएडा मिंट का मिंट मार्क होता है। बाकी कोई और सिक्का नहीं बिकेगा, सिर्फ नोएडा का ही सिक्का बिकेगा। अब बात करते हैं 2015 के सिक्के के बारे में। दोस्तों ये 2015 में सिक्के बने थे, ये चारों ही मिंट के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में है। वहीं 2016, 2017, 2018 ये भी सब कॉमन की कैटेगरी में है, इनमें से कोई भी सिक्का नहीं बिकेगा। लोग आपको वीडियो बना के पागल बना रहे होंगे कि ये सिक्का इतने में बिक जाएगा, इतने में बिक जाएगा, लेकिन 2015, 2016, 2017, 2018 ये चारों ईयर के सिक्के, चारों मिंट के सिक्के सिर्फ और सिर्फ कॉमन कैटेगरी के सिक्के हैं, ये बिल्कुल भी नहीं बिकेंगे। ये आप अच्छे से देख लीजिए, सुन लीजिए मैं कौन कौन से ईयर के, कौन कौन से मिंट के सिक्के की आपको वैल्यू बता रहा हूं और कौन से की नहीं बता रहा। मैंने आपको लिख के भी बता दिया, स्क्रीन पर आपके पास लिखा होगा कि कौन सा बिकेगा कौन सा नहीं बिकेगा। अब हम इसमें बात करते हैं 2019 के सिक्के की दोस्तों, जो कि आते हैं रेयर कैटेगरी में, पांच रुपए के 2019 के फ्लावर वाले डिजाइन वाले। ये सिक्के आप देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर। दोस्तों ये चार मिनटों में बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। इसमें एक सिक्का तो एक्सट्रीमली रेयर है और तीन मिनट के सिक्के रेयर है। इसमें दोस्तों जो सिक्का है बॉम्बे का वो आता है रेयर की कैटेगरी में, कलकत्ता का वो भी रेयर की कैटेगरी में, नोएडा का वो भी रेयर की कैटेगरी में। मतलब 2019 के चारों ही मिंट के सिक्के रेयर की ही कैटेगरी में है। हैदराबाद मिंट दोस्तों जो इसमें आता है वो आता है extremely rare, extremely rare coin है। आप में से किसी के पास भी हो 2019 का कोई भी सिक्का, आपको बेचना हो या खरीदना हो तो आप मुझसे संपर्क कर लेना। तो दोस्तों 2019 के कोई भी मिंट के पैकेट आपको कहीं से भी मिले तो इस समय ले लीजिए, चाहे वो बॉम्बे का हो, कलकत्ता का हो, हैदराबाद का हो या नोएडा का हो, कहीं से भी मिले आप ले लीजिए। आपको अगर इस समय सस्ते में मिल रहा है 2019 का कोई भी मिंट का सिक्के का पैकेट तो इस समय आप ले लीजिए, आपको बहुत फायदा होगा।
Hyderabad mint तो दोस्तों मैंने बता दिया एक्सट्रीमली रेयर है, अगर उस सिक्के का पैकेज भी आपको मिल रहा है तो इस समय अपने कलेक्शन में रख लीजिए। आने वाले कुछ समय में तीन से चार गुना रेट बढ़ेंगे इन पैकेटों के। अगर मान लीजिए इस समय आपको पैकेट ढाई से तीन हजार का, चार हजार का मिल भी रहा है तो ले लीजिए वो सिक्के का पैकेट, कम से कम नहीं तो दोस्तों दस से पंद्रह हजार रुपए का हो जाएगा। और हैदराबाद मिंट का सिक्के का पैकेट मैं इसके आपको रेट बता देता हूँ, हैदराबाद मिंट के वो है पच्चीस से तीस हजार रुपए का पैकेट है 2019 का। तो सोच लिए पच्चीस से तीन हजार अगर अभी रेट है उसका, तो आने वाले समय में वो सिक्के का पैकेट कितना ज्यादा पहुंचेगा, कम से कम नहीं तो पचपन हजार रुपए का पैकेज हो जाएगा वही। अभी आपको कहीं पे भी सस्ते मिल रहे हैं 2019 के कोई भी मिंट के, तो ले लीजिए। इसी वीडियो में नीचे कमेंट करके मुझे बता देना, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा। आप में से किसी को भी चाहिए हो तो इस समय ये सिक्के अगर आपके पास हैं तो होल्ड करोगे तो बहुत ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि बहुत महंगे सिक्के हैं दोस्तों ये 2019 के पांच रुपए के निकल ब्रास फ्लावर वाले होने चाहिए। मैंने बता दिया हैदराबाद मिंट एक्सट्रीमली रेयर है, बॉम्बे, कलकत्ता, नोएडा ये रेयर है, मतलब 2019 के चारों ही मिंट के सिक्के। आपको बेचने हो तब भी मुझे मैसेज कर देना, आपको खरीदने हो तब भी मुझे मैसेज कर सकते हैं आप। तो दोस्तों मैंने इसके आपको पूरे इंफॉर्मेशन दे दी है निकल ब्रास के सिक्कों के बारे में, ठीक है ना। पांच रुपए के कौन से सिक्के कितने में बिकेंगे, कौन से सिक्के कौन से ईयर के नहीं बिकेंगे, तो सभी इंफॉर्मेशन आपको पूरी इंफॉर्मेशन एक ही वीडियो में मिल गई। दोस्तों मेरी वीडियो इसलिए 9 से 10 मिनट की होती है क्योंकि मैं आपको एक ही सिक्के की जानकारी नहीं देता, मैं आपको पूरे के पूरे सिक्कों की जानकारी देता हूं जो भी उन मिनटों में बने थे। काफी लोग मुझसे कहते हैं सर आपकी वीडियो लंबी होती है, लेकिन वो लंबी इसलिए होती है दोस्तों, मेरे सिक्कों में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है 9 से 10 सिक्कों की 9-10 मिनट में, और काफी लोगों की वीडियो ऐसी होती है कि जो एक ही सिक्का या दो सिक्कों के बारे में आपको बताते हैं लेकिन 13 से 14 मिनट लेते हैं। तो दोस्तों ये डिफरेंट देख लीजिए कि कितना फर्क है। मेरी एक ही वीडियो में आपको 9 सिक्कों की इंफॉर्मेशन मिलती है, 9 से 10 सिक्कों की, और कई लोगों की एक ही वीडियो में आपको हद से हद एक सिक्के की या ज्यादा से ज्यादा 2 सिक्के हो सकते हैं, इससे ज्यादा कि सिक्के की वो आपको नहीं बताएंगे, वो उसी में ही टाइम वेस्ट करेंगे। कीमत भी प्रॉपर आपको नहीं बताएंगे, जो चल रही है मार्केट में वो कीमत भी कम रख के बताएंगे क्योंकि वो अपना मार्जिन रखते हैं, कीमत कम रख के बताते हैं। लेकिन मेरा क्या है कि मैं आपको प्रॉपर डिटेल में कीमत बताता हूं कि क्या कीमत चल रही है और किस कैटेगरी का सिक्का बिकेगा, किस कैटेगरी का सिक्का नहीं बिकेगा, इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी होती है। तो दोस्तों आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल गई है। जैसे कि अगर आपको इससे भी अलग कोई और इंफॉर्मेशन चाहिए आपको अपने सिक्कों से रिलेटेड, नोट से रिलेटेड, वर्ल्ड की कोई भी करेंसी हो आपके पास, जैसे कईयों को नहीं पता होता कि वो सिक्के कहाँ बेचे, कितने में बिकेगा, क्या पता उनके पास रेयर सिक्का हो, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। मेरे चैनल की मेंबरशिप लेके आप मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं कि कौन सा सिक्का कितने में बिकेगा और कहाँ पे बिकेगा। चाहे आपके पास वर्ल्ड की कोई भी करेंसी हो, मैं आपको सबके बारे में बता दूंगा, नोट हो, सिक्के हो, कोई भी हो।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।